हाय फ्रेंड, मैं हूं चंदन, आप देख रहे हो Chandan Codes YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे हम कैसे HTML में Anchor टैग एंड इमेजेस को ले सकते हैं। ओके, तो Anchor टैग और इमेजेस के बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट, क्योंकि बहुत टाइम हमें Anchor टैग और इमेजेस को यूज़ करना पड़ता है, क्योंकि हमारा वेबसाइट में बहुत टाइम इमेजेस होता है, बहुत टाइम लिंक होता है, जिस लिंक पे हम क्लिक करते हैं तो दूसरा लिंक पे चला जाता है। तो ऐसे करके हमें Anchor टैग भी लेना पड़ता है और इमेजेस को यूज़ करना पड़ता है। तो इसीलिए हमें इसी वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम HTML के थ्रू हम Anchor टैग और इमेजेस को यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो शुरू करने के पहले एक बात बता दूं, अगर आपने मेरा चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब जरूर करना, साथों साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि जब भी कोई नया वीडियो है आप तक उसका पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। ओके, और अगर आपने अभी तक web design tutorial for beginner in Hindi HTML CSS and JavaScript वाला playlist को एक्सेस नहीं किया तो इसको जरूर एक्सेस कीजिए और सा, साथों साथ इसका bookmark भी कर लीजिए ताकि आपको एक्सेस करने में ज़्यादा अच्छा रहे। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ पर जो डिज़ाइन वाला फोल्डर हमारा एच टी डॉक के अंदर लिया था, मतलब हमारा जो जैम सर्वर हमने इंस्टॉल किया था, अगर आपने उस वीडियो नहीं देखा तो हमारा playlist में पहला वाला जो वीडियो उसको देख लीजिए, वहाँ पे हमने डिटेल्स में बताया कैसे हम एक सर्वर अपना लोकल कंप्यूटर में क्रिएट कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे हमने जो जैम कंट्रोल पैनल उसको अपाची को स्टार्ट कर लिया वहाँ पे, और इसका जो फोल्डर है, मतलब सर्वर का जो फोल्डर होगा वो सी ड्राइव के अंदर जहाँ पे जैम फोल्डर होगा उस फोल्डर के अंदर एच टी डॉक करके एक फोल्डर होगा, उस फोल्डर में हम जाएंगे। इसी फोल्डर के अंदर हमारा सारे के सारे वेबसाइट जो भी हम डिज़ाइन करने वाले वो यहाँ पे रह, रहेंगे। ओके, तो अगर हम चाहते हैं कोई वेबसाइट को, कोई भी डिज़ाइन को एक्सेस करना, तो हम सीधे तरीके यहाँ पे हमने जो डिज़ाइन क्रिएट किया था, डिज़ाइन करके एक फोल्डर लिया था, उसके अंदर ही हमारा डिज़ाइन है। ओके, तो अगर हम चाहते हैं इस वेब इस डिज़ाइन को एक्सेस करने तो क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोकल होस्ट लिखेंगे, यहाँ पे लोकल होस्ट लिखेंगे और slash local host slash design. Okay, अगर हिट करेंगे तो हमारा जो डिज़ाइन वो आ जाएगी। ओके, जहाँ पर हमने टेबल और मार्कशीट, जो मार्कशीट टेबल क्रिएट कैसे कर सकते, मार्क्यू कैसे कर सकते और हमें पैराग्राफ कैसे कर सकते और हेडिंग कैसे कर सकते, वो हमने देखा था। तो अब हम क्या करेंगे, Anchor टैग ऑन इमेजेस को यूज़ करेंगे, कैसे उसको ले सकते हो वो हम देखेंगे। ओके, तो यहाँ पर जब भी हम local host slash forward slash design लिखेंगे तब भी हमारा ए वाला फोल्डर, मतलब ए वाला डिज़ाइन का जो भी फोल्डर होगा, इस फोल्डर का जो भी डिज़ाइन होगा वो हम यहाँ से डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं या देख सकते हैं। ओके, तो जब भी हमारा अपाची स्टार्ट होगा तब भी ये हो सकते हैं। अगर अपाची स्टार्ट नहीं तो आपको फुल लोकेशन यहाँ पे देना पड़ेगा, मतलब ए वाला जो फाइल, ए वाला इंडेक्स का जो फाइल है, इस फाइल का फुल लोकेशन आपको यहाँ पे देना पड़ेगा अगर आप HTML में काम कर रहे हो तो। ओके, तो यहाँ पे और एक बात, यहाँ पे हम अभी क्या करेंगे, हम एक इमेजेस और Anchor टैग का यूज़ देखेंगे। ओके, तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसीलिए हमें यहाँ पे पहले तो हमें इमेजेस लेना पड़ेगा। तो इसीलिए हमें क्या करेंगे, एक इमेजेस के लिए एक फोल्डर ले लेते हैं जहाँ पर हमारा इमेजेस रहेगी। ओके, IMG करके इसके अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम कुछ इमेजेस को ले लेते हैं। यहाँ पे हमने तीनों इमेजेस ले लिया। तो यहाँ पे इमेजेस लेने के बाद यहाँ पे क्या करेंगे, इस इमेजेस को यूज़ करेंगे। ओके, तो कैसे करते हो देखते हैं। पहले तो हम यहाँ पे जो भी पहले वीडियो में किया था उसको कमेंट कर देते हैं, यहाँ से लेकर पूरा का पूरा हम कमेंट कर देंगे, क्योंकि इसी वीडियो में हम कुछ आपको देना भी है इस Source code को, तो इसलिए हम कमेंट कर देते हैं, इसको रिमूव नहीं करते। तो कमेंट करने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक न्यू कमेंट लेंगे जिसके अंदर हम बताएंगे हमारा जो इमेजेस का tutorial, images tutorial from here. Okay, start start images images tutorial from here. Okay, तो इसको हम कंट्रोल प्रेस करके फॉरवर्ड स्लैश करके कमेंट कर सकते हैं। कमेंट कर दिया। यहाँ पर हम एक इमेजेस को लेंगे। ओके, तो इमेजेस के लिए एक टैग है जिसको I M G, I M G लिख कर हम जब भी टैब पे हिट करेंगे तब भी एक IMG चलाएगा। आप सबलाइम में काम कर रहे हो तो ज़रूर आ जाएगा। तो उसके बाद एंटर प्रेस करना है। तो हमारे पास IMG करके टैग आ गया। यहाँ पे हमें SRC में जो यहाँ पे SRC करके एक एट्रीब्यूट लिया है, ऑटोमेटिकली आपको दे देगी। अगर नहीं देते तो आपको आप मैनुअली भी लिख सकते हो, ऐसे करके जो टैग लिखता है I M G S R C equals to double quotation. Okay, आप ऐसे भी लिख सकते हो। ओके, ज़्यादा इजी हो इसलिए सबलाइम टेक्स्ट एडिटर आपको ऑटोमेटिकली जनरेट करके देता है, तो सही है, ताकि टाइम को भी टाइम भी सेव रहे। ओके, तो यहाँ पे जो S R C I M G करके जो टैग है, इस टैग का एक SRC करके एक एट्रीब्यूट है, इस SRC के अंदर ही हमारा फाइल का जो लोकेशन वो देना पड़ेगा। लेकिन अगर हम लोकल सर्वर, मतलब हमारा जो जैम कंट्रोल पैनल से हमने लोकल सर्वर क्रिएट किया, अगर हम लोकल सर्वर नहीं लेते तो हमारा जो फुल पाथ, मतलब जो फाइल हमने यूज़ करने वाले हैं, जो इमेजेस हम यूज़ करने वाले हैं इस वीडियो में, उस वीडियो उस इमेजेस का फुल लोकेशन हमें यहाँ पे देना पड़ता है पड़ेगा। अगर हम यहाँ पे लोकल सर्वर यूज़ नहीं करते तो हमने यहाँ पे लोकल सर्वर यूज़ कर रहा कर रहा हो तो इसीलिए हमें फुल लोकेशन नहीं देना पड़ेगा। सिर्फ और सिर्फ जो फोल्डर पे अभी है उस फोल्डर से हमें कहाँ जाना है यही दिखाना है यहाँ पे। तो हमें इस इंडेक्स फाइल में है, तो इंडेक्स फाइल मतलब इसी फोल्डर के अंदर है, तो इसी फोल्डर के अंदर इमेजेस करके एक फोल्डर है। ओके, तो इमेजेस IMG करके एक फोल्डर है, उस फोल्डर के अंदर हमें कौन सा वाला फोटो चाहिए या इमेजेस चाहिए, आ, ये वाला स्लाइड स्लाइड टू डॉट जेपीजी, इसको हम कॉपी कर लेते हैं यहाँ से और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। मतलब I M G S R C मतलब जो सोर्स होगा वो I M G folder के अंदर होगा, मतलब इस फोल्डर के अंदर, और उस फोल्डर में जाने के बाद ये वाला जो फाइल है उसको हमें चाहिए। ओके, तो इसको सेव कर लेते हैं। ओके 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 ओके, तो रिफ्रेश कर लेते हैं इसको, तो हमारा इमेजेस आ गया। लेकिन ये बहुत ही बड़ा और बहुत ही बड़ा आ गया। ओके, तो इसको हम छोटा भी कर सकते, वो हम ज़्यादा अच्छा कर सकते। जब भी हम CSS यूज़ करेंगे तब भी ज़्यादा अच्छा रहेगा और ज़्यादा beautiful रहेगा। लेकिन फिर भी हम HTML के थ्रू भी हमारा जो इमेज IMG करके जो टैग है, इस टैग का एक एट्रीब्यूट भी है, विथ विथ करके एक एट्रीब्यूट है, उस विथ एट्रीब्यूट को यूज़ करके हम छोटा बड़ा कर सकते हैं। ओके, तो विथ में हम अभी के लिए five hundred one hundred pixel and height, मतलब जो ऊपर से हाइट होगा वो हाइट हम 80 पिक्सल कर देते। ओके, तो छोटा हो जाएगा। अभी रिफ्रेश करते हैं। ओके, ये तो बहुत ही छोटा हो गया, इतना भी छोटा नहीं चाहिए। तो अभी हम क्या करते हैं, 500 पिक्सल एंड यहाँ पे हम 600 पिक्सल कर देते हैं। ओके, रिफ्रेश करते हैं, अभी आ गया। ओके, सही है। तो हमारा इमेज भी इमेज भी यहाँ पे आ गया। तो अगर हम चाहते यहाँ पे Anchor टैग यूज़ करना तो भी हम कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे जैसे हमारा इमेज मिल गया तो हम ऐसी करके इमेज भी यूज़ कर सकते हो हमारा इस वेबसाइट की या डिज़ाइन में, हमारा डिज़ाइन में ऐसे करके हम इमेज को भी यूज़ कर सकते हो। ओके, लेकिन अगर हम इमेज को और भी ब्यूटी और की beautiful design से लेना चाहते हैं या कुछ अलग तरीके से हम लेना चाहते हो वो हम कर सकते हैं। जब भी हम CSS यूज़ करेंगे इसके ऊपर, मतलब CSS ट्यूटोरियल जब भी स्टार्ट होगा उसमें हम देखेंगे कैसे हम इमेजेस या फॉर्म को कुछ भी हो, टेबल को कैसे हम और भी beautiful और भी डिज़ाइन कैसे कर, और भी स्टाइल कैसे कर सकते हैं। ओके, तो तो इसलिए अभी इस आ, हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथों साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। ओके, ताकि जब भी हमारा जो ट्यूटोरियल आने वाला है CSS का और JavaScript का, उसको आपको मिस नहीं होना चाहिए। ओके, तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम Anchor टैग का यूज़ देखेंगे। Anchor टैग कैसे यूज़ होता है। अगर मान लो यहाँ पे हम, हम Anchor टैग यूज़ करते हैं, मान लो यहाँ पे हम कुछ भी लिखते हैं, एच वन ले लेते, H one, okay H one H two लेते। आप एच टू और एच वन के बारे में हमने पढ़ा था लास्ट टाइम, जो हेडिंग होता है H one H two heading. तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, क्लिक here. आपने बहुत बार देखा होगा बहुत सारी वेबसाइट में click here, download, download button करके बहुत टाइम देखा, डाउनलोड बटन, क्लिक here ऐसे वगैरह बहुत कुछ देखा होगा। ओके, तो इसी वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम उसको एक उसको भी कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे हम पहले तो देख लेते हैं जो हमारा click here. Okay, click here आ गया है, लेकिन अभी हमें क्या चाहिए, जब भी हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, मतलब इस जो क्लिक here यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे जब भी हम क्लिक करेंगे तभी क्या होगा, कोई और पेज खुल जाएगी, कोई और पेज खुल जाएगी या कोई और इमेजेस आ जाएगी। ओके, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक और इमेजेस आ जाएगा। ओके, और एक इमेजेस आ जाएगा। तो इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे मतलब यहाँ पे लॉजिक होगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक और इमेजेस आ जाएगा। और यहाँ पे क्लिक करने का जो ये होगा वो हम Anchor टैग के मदद से करेंगे। तो Anchor टैग का यूज़ कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे जो एच वन है, ए सॉरी एच टू है, एच टू टैग है, इस एच टू टैग के अंदर जो भी है यहाँ पर ही क्लिक होना चाहिए। तो यहाँ पर क्लिक होगा तो दूसरा पेज पे या दूसरा कोई इमेजेस पे चला जाएगा। ओके, दूसरा कोई लिंक पे चला जाएगा, कंडीशन यही है। तो Anchor टैग का मदद यूज़ हम ऐसे कर सकते हैं, जो एच वन के पहले हमें एक ए ये देना होगा, उसके बाद टैब क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे ए आने के बाद एंटर मारेंगे। ओके, आप मैनुअली भी लिख सकते हो, कोई बात नहीं। और जो ए टैग हमने स्टार्ट किया वो हम एच टू के पहले स्टार्ट किया, मतलब उसके बाद एच टू के बाद में हमें इन क्लोज भी करना पड़ेगा वो टैग को, मतलब ए टैग को, ताकि हमारा जो ए Anchor टैग है उस Anchor टैग का जो भी काम होगा वो एच टू के ऊपर ही होगा। ओके, एच टू के ऊपर होगा। ओके, तो यहाँ पे हम क्या Anchor टैग में एक एच आर एफ करके एक एट्रीब्यूट है, एच आर एफ करके एक जो हाइपरलिंक भी कहता है उसका एक टैग एट्रीब्यूट है। इस एट्रीब्यूट के अंदर हम कुछ भी लिंक दे सकते हैं। ओके, जैसे हम यहाँ पे अगर गूगल, ओके, गूगल का लिंक है, अगर हम चाहते हैं यहाँ पे जब भी क्लिक हो इस लिंक here, क्लिक here पे जब भी क्लिक हो तब भी गूगल का पेज ओपन होना चाहिए। ओके, तो हम कैसे कर सकते हैं उसको, जो Anchor टैग है उस Anchor टैग के अंदर जो एच आर एफ जो एट्रीब्यूट है उस एट्रीब्यूट के अंदर हम गूगल का लिंक को दे देंगे। ओके, और ओके गूगल का लिंक दे दिया, सेव करते तो हम सेव करके यहाँ पे रिफ्रेश कर लेते हैं, तो यहाँ पे हमारा लिंक बन गया। ओके, तो अभी हम जब भी यहाँ पे क्लिक करेंगे तभी क्या होगा, हमारा गूगल का पेज ओपन हो गया। ओके, तो हम ऐसे करके हमारा Anchor टैग का यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो आपने बहुत टाइम देखा होगा जो मेनू होता है, मेनू पे क्लिक करने से एक दूसरा पेज खुल जाता है, या इमेजेस पे क्लिक करने से दूसरा पेज खुल जाता है, या डाउनलोड पे क्लिक करने से डाउनलोड हो शुरू हो जाता था। ओके, तो ऐसे करके उसको वहाँ पे Anchor टैग का यूज़ होता है। ओके, तो ऐसे हम Anchor टैग का यूज़ भी कर सकते हैं। तो अभी हम देखेंगे कैसे हम एक इमेजेस को ले सकते हैं। ओके, तो जब भी हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तब भी क्या होगा, इमेजेस में जाएगा। इमेजेस फोल्डर में जाने के बाद इमेजेस फोल्डर में एक फोटो टू डॉट जे पी जी करके एक फोटो इमेजेस होगा, मतलब ये वाला इमेजेस यहाँ पे हमें चाहिए। ओके, जब भी क्लिक here पे क्लिक करेगी तभी क्या हुआ, फोटो टू करके जो इमेजेस, इमेजेस फोल्डर के अंदर रखा है वो वाला इमेजेस हमें ओपन करके देगी। ओके, तो इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। जब भी हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तभी क्या होगा, ये वाला इमेजेस ओपन हो गया। ओके, तो देख लेते हैं फोटो टू, यहाँ पे फोटो टू और यहाँ पे सेम। ओके, और एक बात, अगर हम चाहते हैं जब भी हम यहाँ पे, सॉरी, जब भी हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तब भी दूसरा पेज खुल जाए, ताकि जब भी हम अभी देख सकते हो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा, जो पेज था वो पेज क्लोज हो गया, लेकिन सेम पेज में हमें दूसरा कंटेंट दिखाई रहा है, दिखा रहा है। ओके, हमें क्या चाहिए, अभी हमें ये वाला पेज भी रहना चाहिए और दूसरा पेज जो यहाँ पे क्लिक होने से खुल रहा है वो भी, वो वाला पेज भी हमें न्यू टैब में चाहिए। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, Anchor टैग के अंदर एक टारगेट करके एक एट्रीब्यूट है, उस एट्रीब्यूट में हम ब्लैंक, ब्लैंक को लिखकर ब्लैंक लिख सकते हैं, लिखकर हम इसको ब्लैंक में ले सकते हैं। मतलब जो टारगेट होगा, जब भी हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, जब भी एच टू के ऊपर क्लिक करेंगे तब भी क्या होगा, टारगेट क्या हो जाएगी, इमेजेस तो ये वाला इमेजेस आएगी, जो सोर्स होगा वो तो ये होगा, लेकिन जो टारगेट होगा वो ब्लैंक में होगा, मतलब न्यू टैब में होगा। ओके, तो इसको रिफ्रेश कर लेते हैं, तो अभी देख लेते हैं, जब भी हम क्लिक करते हैं तो न्यू टैब में इसको ओपन कर दे रहा है। ओके, और जो हमारा पुराना वाला टैब है वो भी रहा है। ओके, और साथों साथ यहाँ पे सही है। ओके, तो अगर हम चाहते हैं जो लिंक, जो हमने गूगल का लिंक यूज़ किया था वो भी हम चाहते तो हम यहाँ से इसको भी ओपन करवा सकते न्यू टैब में। ऐसे करके हम न्यू टैब में ओपन करवा सकते हैं। ओके, और इमेजेस, इमेजेस के अंदर विड्थ एंड हाइट सही है, ब्लैंक। ओके, तो आज की वीडियो इतना तक, आपसे मिलते हैं अगली वीडियो पे। और इस, इस वीडियो का जितना सारे Source code होगा वो हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। और हमारा जो चैनल है इसको ज़रूर सब्सक्रिप्शन कर लेना अगर आप नया हो तो, और साथों साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि जब भी कोई नया वीडियो है आप तक पहले उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Okay, thank you for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।